नमस्कार, स्वागत है आप सभी का EXAMSHALA के youtube channel में। मेरा नाम HIMANSHU और आज है 7 अक्टूबर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के current affair MCQ। Current affair MCQ start करने से पहले हर दिन हम लोग देखते थे आज कुछ इंपॉर्टेंट डेज है या नहीं, तो आज 7 अक्टूबर को कोई इंपॉर्टेंट डेज नहीं है, तो सीधे हम लोग डिस्कस करते हैं यानी आज के current affair MCQ। Current affair MCQ में पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। इसमें आपसे पूछा है कि किस अभी स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि वो डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम लाएगी फॉर द रूरल एरियाज, यानी ग्रामीण क्षेत्रों के लिए डिजिटल सेवा सेतु का प्रोग्राम शुरू किया जाएगा और ये रूरल एरियाज के लिए होगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना है आपको। किस राज्य ने ऐसा किया है, तो ऐसा करने वाला एक राज्य है जिसका नाम है, आपको याद रखना है, गुजरात। ठीक है, गुजरात राज्य सरकार ने अभी हाल ही में डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम शुरू किया है। इसमें क्या होगा इसको हम जो जानते हैं डिटेल से। तो देखिए, डिजिटल सेवा सेतु ये पूरी तरीके से सभी जो ग्राम पंचायत हैं उनको क्या करेगा, पब्लिक वेलफेयर सर्विस प्रोवाइड करने का काम करेगा। साथ साथ में ये प्रोजेक्ट जो डिजिटल सेवा सेतु है ये मिशन प्रो, प्रोग्रेस करेगा किसके अंतर्गत, भारत नेट प्रोजेक्ट के अंतर्गत। ठीक है, इसके अंदर इनिशिएट किया जाएगा जिसमें सभी विलेज पंचायत यानी जो ग्राम पंचायत है उनको पूरी तरीके से कनेक्ट किया जाएगा किससे, फाइबर नेटवर्क से यानी इंटरनेट से। ठीक है, जो भी गुजरात के गांव हैं वो कैपेबल होंगे 100 Mbps speed optical fibre की स्पीड के साथ डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम का लाभ उठा पाएंगे। ठीक है, तो ऐसा अनाउंसमेंट किया है अभी हाल ही में गांधीनगर में एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी, विजय रूपानी ने, जो वहाँ के सीएम हैं गुजरात सरकार के, तो उन्होंने ऐसा कहा है कि डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम्स के अंतर्गत हम सभी विलेज पंचायतों को पूरी तरीके से क्या करेंगे, फाइबर नेटवर्क से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे पूछा है कि इंडिया ने भी हाल ही में किस कंट्री के साथ कहा है कि हम सितवे पोर्ट को फर्स्ट क्वार्टर 21 में क्या कर लेंगे, ऑपरेशनलाइज कर लेंगे, इसको चालू कर देंगे। तो सितवे पोर्ट किन दो देशों के बीच में है ये आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है म्यांमार। ठीक है, तो एक चीज़ याद रखना है कि म्यांमार में सितवे पोर्ट है जिसको 2021 में क्या कर लिया जाएगा, ऑपरेशनलाइज कर लिया जाएगा। तो इसकी लोकेशन सब लोग सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं। देखिए, ये हमारा यहाँ पर कलकत्ता है और ये हल्दिया पोर्ट, और इधर से आप देखेंगे ये बे बंगाल होते हुए यहाँ से सितवे पोर्ट हम यहाँ बना रहे हैं। तो ये एक पार्ट है जो सितवे पोर्ट का और इंडिया से कनेक्टिविटी का, ये पार्ट है कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट का। लिख लीजिएगा, ये है पार्ट एक कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट का। ठीक है, तो multi modal project, Kaladan multi modal project क्या है इसके बारे में हम लोग समझते हैं डिटेल से।
देखिए क्या है कि इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी है, इंडिया की जो नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी है वो यहाँ से होकर जाती है, यानी वाया सिलीगुड़ी से होते, होते हुए जाती है। और सिलीगुड़ी से जब होते हुए जाती है तो ये वाला जो एरिया है आप देखोगे ये काफ़ी नैरो एरिया है, इतना नैरो एरिया है यानी यहाँ से आप पास होके आप देखोगे नॉर्थ ईस्ट के एरिया में जाना थोड़ा सा हमारे लिए अभी, अभी तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर ये रास्ता मान लो बंद हो जाता है तो हमारी नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। ठीक है, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यानी म्यांमार से होते हुए एक रास्ता खोज रहे हैं जो बे ऑफ बंगाल होते हुए जाएगा। यहाँ से सितवे पोर्ट है ये, और ये सितवे पोर्ट में आप देखोगे कि ये म्यांमार, और म्यांमार से फिर हम लोग यहाँ पर म्यांमार और, अ, म्यांमार से होते हुए नॉर्थ ईस्ट में त्रिपुरा, मिजोरम, आइजोल यहाँ पर जा सकते हैं आसानी से। तो इससे हमारा लगभग 1300 किलोमीटर का रास्ता जो है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। यानी इतना रास्ता रिड्यूस होने से हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसा कहा है कि अभी हाल ही में 4-5 अक्टूबर को जो इंडिया और म्यांमार के बीच में मीटिंग हुई, उसमें ये कहा गया कि हम ये जो सितवे पोर्ट है अगले साल तक क्या करेंगे, 2021 के फर्स्ट क्वार्टर तक चालू कर देंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में कौन से स्टेट के पुलिस ने कहा है कि हम साइबर पुलिस स्टेशन बनाएंगे, और वो भी ईच रेंज ऑफ हेडक्वार्टर्स, यानी जो भी हेडक्वार्टर्स होंगे उनके रेंज में हम साइबर पुलिस स्टेशन का निर्माण करेंगे। ऐसा किस राज्य सरकार की पुलिस ने कहा है? तो यहाँ पर याद रखना है आपको, ऐसा कहा है छत्तीसगढ़ पुलिस ने। छत्तीसगढ़ में भी आप देखेंगे कि जो साइबर क्राइम्स हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। तो साइबर क्राइम्स की को ध्यान में रखते हुए अभी हाल ही में वहाँ की पुलिस ने कहा है कि हम साइबर पुलिस स्टेशन बनाएंगे जो सभी पुलिस हेडक्वार्टर्स के आसपास यानी रेंज बाउंड मतलब वहाँ पर बनाए जाएंगे। और जो आप देखेंगे कि प्रेजेंट टाइम पर जो साइबर क्राइम्स बन रहे हैं उनमें कुछ तरीके से रोक लगाई जा सकेगी इसके जरिए। ठीक है, तो ये cyber police station various district यानी जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उनके आसपास के जो भी हेडक्वार्टर्स हैं पुलिस स्टेशन के, वहाँ पर ये साइबर पुलिस स्टेशन बनाए जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट हो रही है, ये ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट किस डेट को होनी है आपको ये बताना है। ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है 15 नवंबर को यहाँ पर ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट हो रही है। ठीक है, ये याद रखना है 15 नवंबर को ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट हो रही है। अब यहाँ पर देखना है कि जो ये 15 ब्रिक्स समिट है, 15 ब्रिक्स समिट में आप देखोगे कि ये समिट ऑर्गेनाइज की जा रही है किसकी तरफ से, रसिया की तरफ से, यानी 2020 पूरी तरीके से होस्टेबल होगा रसिया की तरफ से। इस बार का थीम क्या है, थीम याद रखना है आपको BRICS partnership for global stability, shared security and innovative growth. ठीक है, तो याद रखना है आपको BRICS partnership for global stability, shared security and innovative growth. ठीक है, तो इसमें क्या है, 5 मेंबर कंट्री है, जो 5 member country India, Brazil, Russia, China, South Africa, ये सभी 5 मेंबर कंट्रीज आपस में जो म्यूचुअल कॉरपोरेशन है उसके साथ मिलकर काम करते हैं। प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे इनका मेन फोकस रहेगा peace and security, economy, finance, culture and people to people exchange पर। ठीक है, इंडिया और चाइना के बीच में भी जो इस समय आप देखोगे एलएसी पर जो भी मुद्दे चल रहे हैं उनको भी इसी ब्रिक्स समिट में सुलझाने की बात की जा रही है। और एक चीज़ याद रखना है आपको, ये ब्रिक्स जो समिट होगी रसिया होस्ट जरूर कर रहा है, लेकिन ये वाली पूरी समिट पूरी तरीके से वर्चुअली होगी। ठीक है, यानी इसमें कोई भी फिजिकल मीटिंग नहीं होगी, ये वर्चुअली मीटिंग होगी, तो कोई आएगा जाएगा नहीं यहाँ पर, पूरी तरीके से वर्चुअली मीट होगी ब्रिक्स समिट्स के। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिलीज किया है कंपनसेशन, किसके लिए? स्टेट के लिए। ये स्टेट को कंपनसेशन दिया गया है किसके? For the reason of revenue loss. Revenue loss का मतलब कहाँ पर है कि देखिए जो टैक्सेस कलेक्ट किया जाता है, टैक्स कलेक्ट किया जाता है किसके द्वारा? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, और यहाँ पर देखोगे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे कि यानी सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट का जो भी इनडायरेक्ट टैक्सेस है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस यहाँ पर एक ही टैक्स लिया जाता है और दैट इज कॉल्ड जीएसटी। ठीक है, दैट इज कॉल्ड क्या? जीएसटी। तो जब जीएसटी 1 जुलाई 2017 को इम्प्लीमेंट हुआ था तो उसमें इम्प्लीमेंट कहते हुए ये बात कही गई थी कि अगर मान लो जीएसटी इम्प्लीमेंट करने के बाद स्टेट गवर्नमेंट को यहाँ पर रेवेन्यू लॉस होता है तो स्टेट गवर्नमेंट को रेवेन्यू लॉस में सेंटर गवर्नमेंट क्या करेगा, उसको वो कंपनसेशन देगा। ठीक है, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट क्या देगा? कंपनसेशन देगा। तो कंपनसेशन स्टेट गवर्नमेंट को देगा कौन? सेंट्रल गवर्नमेंट, अगर स्टेट गवर्नमेंट को लॉस होता है। तो जीएसटी इंप्लीमेंट करने के बाद आप देखोगे कि स्टेट गवर्नमेंट को काफ़ी नुकसान हुआ है क्योंकि उनका रेवेन्यू लॉस हुआ है, मतलब उनको उतना टैक्स कलेक्शन नहीं मिल रहा है जितना मिलना चाहिए या जितना मिलता था बिफोर दैट जीएसटी। तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट उन्हें कंपनसेशन दे रही है। अब आप ये पूछोगे ये कंपनसेशन कहाँ से दे रही है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ चीज़ों पर सेस लगाती है। सेस मतलब आप समझिए किन चीज़ों पर सेस लगाती है, यानी सेस क्या होता है, तो आप कहोगे सेक्स होता है, सेस होता है टैक्स ऑन टैक्स। ठीक है, टैक्स ऑन क्या, टैक्स। तो सेस क्या है, टैक्स ऑन टैक्स है, मतलब किसी एक चीज़ पर टैक्स लिया जा चुका है, उसी पर और टैक्स लिया जा रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेस बोलेंगे। ठीक, अब यहाँ पर आप देखोगे कि इसी सेस से भरपाई करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ, किसकी, स्टेट गवर्नमेंट के कंपनसेशन की। तो इसमें अभी हाल ही में जो फोर्टी सेकेंड जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई, फोर्टी सेकेंड जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई, इसमें हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, उन्होंने डिसीजन लिया कि कुछ अमाउंट हम रिलीज करेंगे स्टेट गवर्नमेंट के लिए for the reason of compensation. तो इसमें कितना अमाउंट रिलीज करने के लिए कहा है, इसमें कहा है कि हम ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट क्या करेंगे, रिलीज करेंगे। ठीक है, तो ये याद रखना है आपको। इसका सही आंसर क्या होगा, नन ऑफ दीज।
तो यहाँ पर इस बार ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीस रिलीज किए जाएंगे किसके लिए, कंपनसेशन के लिए for the revenue loss of state government. ठीक है, याद रखना है आपको, ये फोर्टी सेकेंड काउंसिल मीटिंग हुई, जीएसटी काउंसिल मीटिंग पाँच अक्टूबर को, जिसमें ये डिसीजन लिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Ministry of housing and urban affair, इन्होंने कहा है कि हम, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, और जो एमओयू साइन किया है यह आपको बताना है कि किस कंपनी यानी किस कंपनी के साथ साइन किया है, जो क्या करेंगे, जो हमारे स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं शहरी इलाकों में, उनसे स्ट्रीट वेंडर से जो फूड है वो फूड ऑनलाइन किस तरीके से डिलीवर किया जाए। अभी देखिए आपने ऑनलाइन फूड डिलीवरी काफ़ी बढ़ गई है, जैसे जोमेटो है, स्विगी है, ये सारी लोग का कंपनियां काम करती हैं, होटलों से आपके घर तक पहुंचाती हैं। तो इसमें आप बताइएगा यानी जो प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे कि स्ट्रीट वेंडर्स हैं, स्ट्रीट वेंडर्स से भी आपके घर पर फूड ऑनलाइन पहुंचाया जाए, इसके लिए एक एमओयू साइन हुआ किस कंपनी के साथ, तो इसका सही आंसर है स्विगी। स्विगी एक कंपनी है, e commerce company, e commerce platform है जो फूड वेंडर्स से कनेक्ट करके आपके घर तक फूड पहुंचाती है। तो इसमें जितने भी आपके स्ट्रीट वेंडर्स हैं, स्ट्रीट वेंडर्स भी क्या करेंगे, साथ में यहाँ पर एक इनका एमओयू साइन हुआ है कि ये स्ट्रीट वेंडर्स अब स्विगी के ज़रिए लोगों तक क्या पहुंचा पाएंगे, फूड पहुंचा पाएंगे। ठीक है, तो ये एक पार्टिसिपेट है, मतलब एक पार्ट है किसका, prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi स्वयं इस आत्मनिर्भर यानी पीएम स्वनिधि स्कीम का एक पार्ट है, जिसके अंतर्गत कहा गया था कि हम सभी यानी जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको लोन भी प्रोवाइड करेंगे और साथ साथ में उनको अच्छे प्लेटफॉर्म पर लेकर आएंगे। तो ये एक इनिशिएटिव लिया गया है उसके अंतर्गत। ठीक है, चलिए अभी एक पायलट प्रोग्राम चलाया जाएगा जो जिसमें दो सौ पचास वेंडर्स होंगे लगभग अक्रॉस द फाइव सिटीज़। ये सिर्फ पायलट प्रोजेक्ट होगा, फिर धीरे धीरे फिर इसको सभी सिटी में लेकर आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा है कि जो फॉरेन मिनिस्टर हैं सभी क्वाड ग्रुप, क्वाड ग्रुप कौन सी कंट्री है, इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इन सभी के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं छः अक्टूबर को अभी मिले हैं कल के दिन, तो कौन से सिटी में मिले हैं आपको ये बताना है। इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है टोक्यो। टोक्यो में भी हाल ही में को जो मीटिंग हुई है क्वाड फॉरेन मिनिस्टर्स की, और इसमें फ्री बातचीत हुई कि हम पूरी तरीके से जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चल रहा है इसके दौरान हम अपना कैसा रिस्पांस रखें, किस तरीके से हम चैलेंजेस को क्या करें, फेस कर पाएँ, और जैसे ही ये ओपन होगा तो इस तरीके से हम किस तरीके से इसको मेंटेन करें, इस पर बात हुई क्वाड ग्रुप में। साथ साथ में यहाँ पर एक बात हुई कि जो हमारा इंडो पैसिफिक रीजन है यानी इंडिया, इंडियन ओशन और जो पैसिफिक ओशन है, यहाँ पर जो चाइना की इंपॉर्टेंस है, चाइना की इंपॉर्टेंस को थोड़ा सा क्या किया जाए, कम किया जाए, इस पर भी बात हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में किसने लॉन्च किया है आयुष स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स। तो Ayush standard treatment protocol launch किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने। ठीक है, ये याद रखना है आपको। इसमें क्या है कि जो कोविड नाइन्टीन अभी प्रेजेंट टाइम पर चल रहा है, कोविड नाइन्टीन चल रहा है, उसके दौरान आप अपनी प्रिवेंटिव हेल्थ यानी अपनी हेल्थ को पहले से ही कैसे सिक्योर करें, कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करें, तो इस पर कुछ गाइडलाइन उन्होंने जारी की कि घर के अंदर ही आप देखेंगे किस तरीके से सेल्फ केयर गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए अपने आप को पूरी तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये है आयुष मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक प्रोटोकॉल जो हर्षवर्धन ने जारी किया है, डॉक्टर हर्षवर्धन ने अभी हाल ही में जारी की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा है कि तीन साइंटिस्ट हैं, रोजर रोजर पेनरोज, ठीक है, एंड्रिया ग्रेज या फिर रेनहार्ड गेंजल। तो इन्हें भी हाल ही में नोबेल प्राइज़ मिला है 2020 का, किस कैटेगरी में मिला है ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है फिजिक्स की कैटेगरी में इन तीनों को नोबेल प्राइज़ मिला है। नोबेल प्राइज़ हर साल एग्जाम में आते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो रोजर पेनरोज या फिर रोजर पेनरोज, एंड्रा ग्रेज और रेनहार्ड गेजल, इनको अभी हाल ही में डिस्कवरी के लिए मिला है। किस डिस्कवरी के लिए? ब्लैक होल की डिस्कवरी के बारे में इन्होंने बताया, तो इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ 2020 का दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन पर। ये भी नोबेल प्राइज़ से एक क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि अभी हाल ही में मेडिसिन से रिलेटेड एक नोबेल प्राइज़ दिया गया है तीन साइंटिस्ट को, और वो तीन साइंटिस्ट को जो नोबेल प्राइज़ दिया गया है वो किस वायरस के डिस्कवरी के लिए दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे इसका सही आंसर है हेपेटाइटिस सी वायरस। इस वायरस में नई डिस्कवरी के लिए अभी हाल ही में तीन साइंटिस्ट जिनका नाम आपको याद रखना है, Harvey J Alter, Michael Houghton and Charles M Rice, इन तीनों को अभी हाल ही में हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए अभी हाल ही में इनको डिस्कवरी के लिए एक नोबेल प्राइज 2020 का दिया गया है। ठीक है, तो इन्होंने बताया कि हेपेटाइटिस सी वायरस इसका एक मेजर सोर्स है, सोर्स ऑफ लीवर डिजीज, यानी लीवर डिजीजेस की वजह से हेपेटाइटिस सी वायरस हमारे पूरे दुनिया में मिलियन लोगों को वर्ल्ड वाइड में क्या करता है, इफेक्ट करता है। तो इसके लिए इन्हें 2020 का नोबेल प्राइज़ दिया गया है। तो आज के इस सेशन में इतना ही। Thank you, thank you for watching. Video पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and thank you, thank you for watching.